हेलो एजुकेटर्स, कैसे आप सभी? स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल साइबर हब पे। वीडियो की शुरुआत से पहले आज हम एक छोटी सी प्रार्थना कर लेते हैं। आज हम इस वीडियो में आपको सच दिखाएंगे। अगर किसी को इस सच से कुछ दुख होता है या उनके मन को ठेस पहुंचती है तो उसके लिए हम हाथ जोड़ के आपसे क्षमा मांगते हैं। इस वीडियो में जो भी कहा गया है वो मेरे द्वारा थोड़ी सी रिसर्च के बाद आपको दिया गया है। अगर इसमें कोई भी गलती हुई हो तो हमें माफ़ करना, क्योंकि हम उन अध्यापकों को सच दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। तो वीडियो की शुरुआत करते हैं। आज आपने यूट्यूब चैनल पे देखा होगा कि अगर मेरा panel versus this panel, this panel versus this panel, लेकिन आखिर में जीतता कौन है? या तो उस पैनल का कंपैरिजन दूसरे पैनल के साथ हो तो भी वही जीतेगा, दूसरे पैनल का तीसरे पैनल के साथ कंपैरिजन हो तो भी वो जीतेगा। देखो, ये मैच फिक्सिंग बिल्कुल भी नहीं चलेगी। आपको एक अच्छी चीजें करनी चाहिए, ऐसा नहीं कि आप मैच फिक्स करके जीते। तो शुरुआत करते हैं वीडियो की। आज मैं आपको बताऊंगा कुछ छोटे ऐसे कंपैरिजन जो हर एक ब्रांड के साथ मिलकर करे गए, लेकिन एक्चुअल में क्या वो ब्रांड सही थे या फिर जिन ब्रांड्स के साथ जो कंपैरिजन करा गया वो सही था। इस वीडियो के लिए आपको थोड़ा सा धीरज रखना पड़ेगा। धीरज मतलब समझ जाओ। तो वीडियो की शुरुआत करते हैं। हमारे पास मार्केट में बहुत सारे ऐसे पैनल है जिसमें टीचर्स को कंपैरिजन करके ये बताया जाता है, जब आप उनके नोएडा के ऑफिस में जाते हो कि सर इस ब्रांड में ये है, इस ब्रांड में वो है, अल्टीमेटली लास्ट में उनको अपने ही ब्रांड पर लेकर आना पड़ता है। क्यों? क्योंकि वहां से वो उनसे एक अच्छा मोटा खासा प्रॉफिट मार्जिन कमा ले, आपको सर्विस का लालच देकर, आपको प्रोडक्ट क्वालिटी का लालच देकर। क्या ये बात सही है? तो शुरुआत करते हैं वीडियो की और आप समझ पाएंगे कि एक्चुअल में मेरी लड़ाई आपके हक के लिए है या फिर उनके साथ है। तो वीडियो की शुरुआत करते हैं। मतलब कि मेरे चेहरे पे खुशी आ जाती है इनको देखकर। इतना खुश तो मैं अपने प्यार को देखकर भी नहीं होता जितना मैं इनको देख के हो जाता हूँ। तो वीडियो में आज हम बताएंगे, आपने यूट्यूब पे बहुत सारे ऐसे थंबनेल देखे होंगे, बहुत सारी ऐसी वीडियोस अगर आपने देखी होगी, कुछ लखनऊ वाले चैनल पे, कुछ पटना वाले चैनल पे, कुछ नोएडा वाले चैनल पे, जहां पे आप देखेंगे this brand versus this brand, this brand versus this, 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 लेकिन एक्चुअल में जीता कौन, ये रहस्य हमेशा रह जाता है। बहुत सारी वीडियोस देखने के बाद मैंने एक चीज करी कि इन्होंने वीडियोस में कॉमन क्या बोला गया है, आज हम बात करेंगे उसके बारे में। हमारी कलम कहाँ है? इस कलम में बहुत ताकत है, यह तलवार को गिरा देती है ठाकुर। और आज हम कलम उठाएंगे।
अगर बात करें तो भाई साहब यहाँ पे भी ये ब्रांड हार गया। सॉरी, हम इसको कलर चेंज कर लेते हैं। यहाँ पे भी ये ब्रांड हार गया, ठीक है। अब यहाँ पे भी बात करें तो यहाँ पे भी ये वाला ब्रांड हार गया। अब यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे ये दोनों हार गए। पेन में थोड़ी सी दिक्कत, बट कोई बात नहीं, हम दोनों को यहाँ यहाँ पे ये वाला ब्रांड हारा, यहाँ पे ये वाला ब्रांड हारा, यहाँ पे ये दोनों ही ब्रांड हार गए। जीता कौन? जीता ये। यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे ये वाला ब्रांड हारा, यहाँ तो बात ही छोड़ दो क्या है, इनसे बारे में तो बाद में बात करेंगे। पहले अगर हम यहाँ पे कंपैरिजन देखें जो कि एक रिसेंट वीडियो का था, ये मैक्सअप का एंड्रॉयड 8 के पैनल का फोटो है जो आपको थंबनेल पे लगा के, और ये कौन सा है ये तो भगवान ही जाने, तो यहाँ पे भी जीता कौन। अब अगर मैं बात करूं इस वीडियो की, तो यहाँ पे आपको ये बताया गया है कि इनकी भी गुडविल वैल्यू बहुत अच्छी है जो इन्होंने बहुत कम समय में बनाई है। चाहे वो प्रमोशन यूट्यूब के थ्रू हो, चाहे वो प्रमोशन एड के थ्रू हो, इसमें प्रमोशन करना कोई गलत बात नहीं है, लेकिन आप प्रमोशन किस तरीके से करा रहे हैं वहां पे एक सोचने की बात है। अगर हम बात करें मैक्सअप की, तो यहाँ पर ये कहते हैं कि ये जो मैक्सअप का जो प्रोडक्ट है ये डीलर बेस्ड प्रोडक्ट है, मैक्सअप डायरेक्ट सेल नहीं करता, जिसकी वजह से आपको सर्विस में दिक्कत आती है। सर आप भी तो मैक्सअप बेचते हैं, आप भी तो मैक्सअप के डीलर हैं, क्या आप भी सर्विस नहीं देते? क्योंकि डीलर बेस्ड प्रोडक्ट तो आप भी डीलर हैं, क्योंकि आप कहते हो कि इसके लिए, इस ब्रांड के लिए हमारे पास एक टेक्निकल टीम है जो 24 घंटे आपको सपोर्ट करती है। इसका मतलब जिस टीचर ने आपसे ये ब्रांड खरीदा है उसकी सर्विस डायरेक्ट कंपनी से ही बात होगी, आपका कोई लेना देना नहीं है। क्यों? कहते हैं एलजी और ये वाला ब्रांड, एलजी के लिए भी इसके कंज्यूमर प्रोडक्ट्स काफ़ी अवेलेबल हैं मार्केट में, गुड वैल्यू बहुत अच्छी है, इनका रिस्पॉन्स ये है, ऐसा है, वैसा है। लेकिन अगर हम कहीं ना बात करें तो इनके पास प्ले स्टोर है, जो एलजी में आपको प्ले स्टोर नहीं मिलता। बात करें इनके वाला प्रोडक्ट कभी क्वालिटी एंड सर्विस के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता। शायद आपने कभी कोई वीडियो स्टार्ट हुए या कभी जो पुराने एपिसोड्स आते थे या आज भी आते हैं तो उसमें एक बात लिखी हुई, इस धारावाहिक की सारी बातें काल्पनिक हैं जिनका वास्तविकता से कोई लेना देना नहीं है। तो जो क्वालिटी और सर्विस की आप बात कर रहे हो वो काल्पनिक है।
मजा आता है ऐसे जब ये बातें ऐसी होती हैं। अब बात करें यहाँ पे सैमसंग और मैक्सअप का कंपैरिजन हो रहा था। ये दोनों ही डीलर बेस्ड प्रोडक्ट हैं जहाँ पे आपको सर्विस का डिले और लैग मिलता है। क्यों? क्योंकि जो डीलर है वो आपको फ़ोन नहीं उठाता और कंपनी आपको सर्विस लंबे समय तक देती है। तो यहाँ पे आपको ये लेने की ज़रूरत नहीं, आप हमारे वाला प्रोडक्ट लीजिए जिसमें आपको 24 आवर टेक्निकल टीम और सर्विस और सपोर्ट मिलता है। टोल फ्री नंबर भी हमारे पास है, लेकिन टोल फ्री पे आप फ़ोन नहीं करेंगे क्योंकि आपको डायरेक्ट सर्विस लेनी है, तो आप कंसर्न पर्सन से फ़ोन करिए। सेंसेस और इनका बोर्ड, सेंसेस में सारी चीज़ें अच्छी हैं, सेंसेस के फीचर अच्छे हैं, बट हमारे वाले में एडवांस फीचर हैं जो अपग्रेड होते हैं, अच्छी बात है। लेकिन कहीं ना कहीं सेंसेस भी डीलर बेस्ड प्रोडक्ट है जो आपको सर्विस का डिले और लैग मिलता है, हमारे प्रोडक्ट में आप डायरेक्टली सर्विस ले सकते हैं। इनका पैनल एआई है, क्या स्मार्ट राइटिंग करना, अगर आप मैक्सअप के एंड्रॉयड 8 वर्जन पे जाएंगे जो 2022 से पहले था, स्मार्ट राइटिंग वो भी कर रहा था। क्या इंटरनेट से सर्च करना एआई है? तो दोस्त थोड़ा सा धीरज रखो और धीरज को धीरज से ये चीजें समझने की जरूरत है। एक्चुअल में शब्दों का मतलब क्या होता है, एआई जनरेटिव क्या होता है या एआई का मतलब क्या होता है कि आप अपने पैनल को किसी दूसरे पैनल से अगर कंपेयर कर रहे हैं तो पहले आप ये चीज़ देखो, क्या आप चैनल पे ये कहते हो फैक्ट्री से लाइव, फैक्ट्री से लाइव, आप खुद का अपना प्रोडक्ट बना रहे हो? नहीं, आप खुद किसी और से अपना प्रोडक्ट बनवा के उस पर स्टिकर लगा के बेच रहे हो। तो आपके पैनल में भी वही फीचर्स होंगे ना जो दूसरे के में हैं। आप कैसे कह सकते हो कि आपके में ये एक्स्ट्रा फीचर्स हैं? आप नहीं कह सकते, क्योंकि टीचर उस समय नहीं समझ पाता क्योंकि उनको नॉलेज कम होती है, लेकिन समझाने के लिए भी हम हैं। अब अगर दूसरी बात करूं, आप हमेशा कहते हो कि एंड्रॉयड 13, एंड्रॉयड 13, एंड्रॉयड 13। सर अगर एक छोटा सा कंपैरिजन मैं करूं अगर आपके एंड्रॉयड 13 का, मेरे पास Hisense का एंड्रॉयड 13 का पैनल है, क्योंकि बैंक्यू मैं करता नहीं हूं और एक्चुअल में एंड्रॉयड 13 जो अभी आया है वो Hisense interactive flat panel के पास है या बैंक्यू के पास है। और अगर दूसरी बात करूं मैं आपका, सर एंड्रॉयड 13 आपके पास है, एंड्रॉयड 13 इनके पास है, ठीक है। अब दूसरी बात करें, प्ले स्टोर आपके पास है, प्ले स्टोर दोनों के पास है। अगर मैं तीसरी बात करूं, यहाँ पे आप ज़्यादा हैं, यहाँ पे चार चौसठ में अवेलेबल होता है, आपके वाला पैनल आठ एक सौ अट्ठाईस में या आठ चौसठ में दोनों के आप, आपके पास अवेलेबल है। तो यहाँ पे आपके पास मैं कह सकता हूँ स्पेसिफिकेशन ज़्यादा है, जो कि अच्छी चीज़ है।
अब अगर मैं बात करूं सर, यहाँ पे है ओक्टा कोर प्रोसेसर, सर आपके पास है क्वाड कोर प्रोसेसर। सर मैं अगर बात करूं यहाँ पे जीपीयू है माली जी छह सौ दस, अगर मैं आपके पास करूं तो आपके पास है माली जी फिफ्टी टू, तो आपके और इनके इंटरफेस में भी फर्क है। अगर मैं दूसरी और बात करूं, इसको हम थोड़ा सा ऊपर करते हैं, ये फीचर भी इनके पैनल में है। हाँ, अगर मैं बात करूं माली जी फिफ्टी टू, सर ये पैनल गूगल सर्टिफाइड है। एंड्रॉइड थर्टीन के जितने भी एक्चुअल में पैनल हैं जो गवर्नमेंट अप्रूव्ड हैं, या मैं बात करूं जो सच में एंड्रॉइड थर्टीन है, क्या आपका पैनल गूगल सर्टिफाइड है? सर नहीं है। ये वाला पैनल ई डी एल ए है, क्या आपका पैनल ई डी एल ए है? नहीं है। और कंपैरिजन अगर आप करना चाहेंगे तो हम और कंपैरिजन करें। क्या आप एनोटेशन मूविंग वीडियो में कर सकते हैं? अगर आप कोई एनोटेशन करते हैं तो मूविंग वीडियो नहीं कर पाते, आपकी स्क्रीन फ्रीज हो जाती है और उसके बाद आप उसमें कर पाते हैं। क्या गूगल सर्टिफाइड हो गया तो गूगल मीट वगैरह वो इसमें चल जाता है। अब दूसरी जिस बात पे आप लोग हमेशा लड़ते हो, सर्विस। सर सर्विस का ऐसा है, Hisense एक डीलर बेस्ड प्रोडक्ट है, आपका अपना खुद का एक प्रोडक्ट है। डीलर क्यों नहीं बनाए? क्योंकि आपसे कोई सामान लेके इस ब्रांड को बेचेगा तो क्या उसकी वैल्यू है या नहीं है, इन चीज़ों का फर्क पड़ता है। आपका खुद का अपना ब्रांड है, ये कोई कंपनी नहीं है। मैं रात में सो के उठा, सुबह मेरे मन में एक नाम आया और मैंने लगा दिया और बेचना शुरू कर दिया। अच्छी बात है, हम अप्रिशिएट करते हैं कि आप बिजनेस कर रहे हैं, बहुत अच्छा कर रहे हैं, आप अपने नाम को भी बेच रहे हैं और आपकी अच्छी बात है एज ए बिजनेसमैन। बट दूसरे को छोटा करने के लिए अपने आप को बड़ा करो, ऐसा नहीं है कि आप दूसरे को खींचो। Hisense की अगर मैं बात करूं, Hisense एंड्रॉइड थर्टीन के साथ आता है। जो सर्विस आप देते हो, Hisense तो अभी आया है, आपके पास तो सौ लोगों की टीम है। अगर बात करें सर्विस की और सपोर्ट के लिए तो मैक्सअप से कंपैरिजन आप मेरे साथ कर लीजिए, क्योंकि आप लोगों के चलते बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर्स या मैं बहुत सारे लोगों, डीलर के अंदर एक ये वहम होता है कि हम हैं तो मैक्सअप की सर्विस है। सर ऐसी बात बिल्कुल भी नहीं है। मैक्सअप अपनी एक कंपनी है जिसको अपनी सर्विस का पता है, अपने सपोर्ट का पता है और उसको ये पता है कि क्या सही है क्या गलत है। आप लोगों को अगर ये लगता है कि आपकी वजह से ही सर्विस मिल रही है तो बाहर मौसम बहुत अच्छा है, आप जाइए गोलगप्पे खाइए और अपने प्यार मोहब्बत के साथ दो बातें करिए और आके चद्दर तान के सो जाइए, क्योंकि गलत फहमी में रहना बहुत बड़ी बात है। आप हर एक वीडियो में कह रहे हैं कि इसकी सर्विस में डिले है, डीलर बेस्ड है। सर आप भी तो उसके डीलर हैं ना, तो इसका मतलब आप भी सर्विस नहीं दे रहे।
टीचर्स आपके लिए वीडियो है, आप देखें, समझें कहां पर सही है कहां पर गलत है। आप हमसे डायरेक्टली पूछें, हम आपको पूरा सपोर्ट देंगे, पूरी सर्विस और प्रॉपर इंफॉर्मेशन देंगे। लेना कहां से है ये आपकी मर्जी है, बट हम हमेशा आपको सही बताएंगे कि एक्चुअल में ये बात है और आप ये कर सकते हैं। आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। जिसको नहीं आई वो चद्दर तान के सो जाए, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि हम तो ऐसे ही वीडियो बनाएंगे। तब तक के लिए हमसे जुड़े रहिए। अगली वीडियो भी हम बनाने वाले हैं, अभी बता देता हूं मैं, अगली वीडियो हमारी आएगी पीटीजेड वर्सेस कैमकॉर्डर, जो आप लोगों ने वहम बना रखा है कि पीटीजेड के लिए आपको किसी ऑपरेटर की ज़रूरत नहीं होती, कैमकॉर्डर के लिए आपको 10-20 आदमियों की ज़रूरत है। कैमकॉर्डर के साथ मैं एक वीडियो बनाऊंगा इंस्टॉलेशन के साथ, ऑपरेट कैसे होगा वो भी, ताकि आप समझ पाएँ कि एक सस्ते प्रोडक्ट को महंगा करके बेचने में और जो प्रोडक्ट महंगा है उसकी क्वालिटी में क्या फ़र्क होता है, क्योंकि असली पैसा तो पीटीजेड में भी है दोस्त। तो जुड़े रहिए हमसे, जब तक के लिए नमस्कार।